Hello students, welcome to iExambe. आज़के एस वीडियो में इसम्स करेंगे DI in Data Interpretation जो हमारे IBTS-AFO एक्जाम पे ले काप भी इपॉट है IBTS-AFO में DI यानि Data Interpretation का एक बहुत अच्छा बेटेस होता है हमारे एक्जाम में 2-3 DI नोए एक्जाम में देखने के लिए लिए और जो DI हमारे एक्जाम में आती है वो हमारी Easy to Moderate और एक DI हमारी Difficult तेन में से डोटल अगर हम भाद करें तो दो DI हमारी Easy to Moderate और एक DI हमारी Moderate को difficult आजके इस वीडियो में जो हम दियाइ डिस्कुस करेंगे वो हमारी PyChart प्लस Table Graph एक्जाम में देखने लास्ट वीडियो में भी हमने किसी graph पेस डिस्कुस किती इतनी वीजन कि इस हमारा सबसे important graph है 5.2.4 के एक्जाम कोई देखने लास्ट पाइम जो हमने डियाइ डिस्कुस किती वो सेम ग्राफ पेस ती पर concept की बात करते हैं तो concept different है कि हमें डाटा इनिशली कंवर्ट करना है या Qustions में करना है और अगर हमें requirement अगर किस अप्रोच से हम करें किविश्ष को solve तो दिखे हमारे पस डियाए है उसमें फर्स पाइचाट में सिखिंग इसे टेवन का और तेवल ग्राफ में आपको पस ग्रबल रेशु का कॉंसी इस थाइप का डाटा हमें दिया गया है तो पाइचाट शोदी इस्टूरिशन आपकी स्टूरिंट्स अमंग दी सिटी एंग आज पाइचाट है आपकी सिटी आपकी ऑन इस रशोदी पस आपकी स्टूरिंट न्यूआद में याहँ, आपकी स्टूरिंटर। और 6 different cities में जो वहां से student बिलॉंग करते हैं, उनका जवराटा दिया है जसे देली से 21%, नार्पूर से 12%, लखनौ से 24%, पार्णा से 15%, कॉलकटा से 18% and कोबाल से 20%. अब इन employees यानि इन student में से ही कुछ boys और कुछ girls है, तो पहला ratio हमें दिया है कि from Delhi, Delhi से boys to girls का ratio तो student है उसमे ratio क्या है, और इसी में similar, employed to unemployed student का ratio हमें दिया है 13 ratio, तिक है यानि जो total number of student है, उसमें boys और girls भी define के गए गए और total number of student from Delhi City से ही कि कि उसमें employed और unemployed student ही है, हमें define, अब हमें क्या data initially convert करना चाहिए, तो सबसे पहले देखिए या पर discussion कितने पार्ट में 6 part, फिर again boys to girls अगर हम कहीं तो यहां पर 6 part में boys, 6 part में girls, यानि 12 part का data हमें आपाई, यानि 12 quantities हमें यापाई, यानि 12 quantities हमें हमें आपाई, यानि 12 quantities हमें हमें आपाई, then again अगर हम हमें initially कितने calculation करने पाईगे, 6 plus 12 plus 4, यानि 30 value initially convert करना, 30 value initially convert करना difficult, इसलिए हम इसे questions में ही convert करें तो हमारे लिए better transfer, हम इस data को questions में ही convert करें, तो देखिए, हमारा first question क्या है, find the difference between total employed student and unemployed student, हमें difference बताना है, employed student and unemployed student, टेके, और अगर हम बात करेंगी हम आपके, यहां पर तिस तो हमें all cities के respect में, क्योकि पarticular तो हमें city का data दाखाइण नहीं हमारे, तो total employed and total unemployed student, टेके, जो 6 different cities का data देखिए, तो स्कुआ हमें difference है, तो तो हमें difference हमें हमें, तो हमें सब्सक्तों हम इस पाईगें, सब्स किसी बिज़ी सब्रक्त कियाता सकता है, यानि employed minus unemployed हो सकता है और unemployed minus employed हो सकता है। Difference भी positive negative का कोई concept है। अब अगर हम यह आपर देखे हैं, तो employed student का ratio is 13 ratio 8, जिसमे employed is greater है। इस नाक्पूर जिसमें employed student data है, फिर लगनों में employed जाता है। बजना में again employed और कॉलकर्टा में employed में जाता हैं और पवाल में employed student data है। तो यहां से clear होता है कि हम difference में clear ले थे हैं कि हम employed minus unemployed हों, तो सबसे पहले हम लेते हैं Delhi City, तो हो कितना है। तो हम 18 lakh को 18 ही ले लेते हैं, तो calculation easy रही और उसमें से अगर Delhi City में जा है, तो total का 21%, जिसमें employed to unemployed, अब इस difference बताना है तो directly में Delhi City का difference ही रहे लेते हैं, तो देखे 13, employed और unemployed student में रीशो किया है 13 ratio कि, जिसका difference कितना होगा, 13 minus 8 is 5 and total ratio is 13 plus 8 is 21, तो difference is 5 by 2, तो सीधा में Delhi का employed to unemployed का difference में है। इसे simplify करें, तो यह आपके कास 18 into 5 is 90, 90 upon 100 is 0.9, तो 0.9 जा है, सेखेंड हमें से City का fine करना लागा, तो टोटल है 18 like, जिसमें से हमारे पर 12%, चिके, और यहां पर ratio अगर हम कहें तो आपके पर employed to unemployed पर 2 ratio 1, difference is 1 and total is 3, तो टोटल is 3, से simplify करें 6 times, आपके, आपके पर सीधा आपके, 18, 6 times, 18, 18, 3 says 18 को करें 6 times, 12 into 6 is 72, 72 upon 100 is 0.7. थर्ड सीटी आपने पास रहा लगनाओ ठीके टोटल इंप्लोईएस इस 18 लेक्ट जिसमें से हमारे पास अगर आम बाज कर भें कि टोटल का कितने पॉरसेंट है तो लगनाओ में 24 ठीके और इसमें इंप्लोई तो अनिप्लोईट का डिफ्रेंस तो 5 रिशो 3 डिफ्रेंस इस इस 2 टोटल इस 8 ठीके इससे संक्रिफाइ कर लेंगी आपके पास ही वरियो आ जाएगी 3 3 इंटो 6 108 18 इंटो 6 इस 108 1.3 जा रिखने हम दिफ्रेंस ले ठीके यहां में हमने हर किसी में दिफ्रेंस ही लिया नेक्स्ट इस पातना ठीके 18 का बटना से जो स्टुडेंट लाउं क इक कि के दीफ्रेंस एपके पर स्ट्यूलन रिशयू ईंटुट इस हां में दीफ्रेंसौ इस 5 इंटिफ्रेंस इस 9 a 102 इंट्यके 5 इंटी का आपके 151.5 है सिमलार हमारे पास अलट रहOOO रहत अख्ड यहां बलतक्त का य spent में 18 पॉसिंग है रिचयो कितना है एंप्लॉइट वन इंप्लॉइट का 5 रिचयो को डिफ्रेंस इस वान अपॉन ना टोटल इस ना है तो इसे संप्लिफाइग गरेंगे 2 18 इंटो 2 इस 36.30 अपॉन में 100.36 नेक्स एंट लास्ट इस वोपाल सेज़ टोटल इस 18 18 में से कितना 10 पॉसिंग है और 10 पॉसिंग का इस वन इंप्लॉइट का रिचयो इस 5, रिचयो 2, डिफ्रेंस इस 5 रिचयो 3 तेके तो इस पल या पकी कर स्वाल्योट किन आ जाएगे 100 अपॉन में 100 ला सुए ए ठीरेंस इह से आपसे आप से रिचयों देगी जिग के इनको आटकर रिचयों तेके 100 अपन ने 100 इस पॉन तो यह आपके पास value आजाएगी 2.56, यह value आजाएगी 2.56, 2.56 plus 3 तो 5.56, तो 5.56 तो 5.56 तो नुम्हारा option number 3, तो हमें किस तरीके से smart approach से pushing को solve करना, हमें difference बताना था, तो difference के लिए ऐसा नहीं है, पहले में employed find करो all, then unemployed find करो 10 difference, इससे ही question बहुत calculated हो जाता और हम video time नहीं करें, हमें employed और unemployed की all cities में difference बताना है, तो directly आप difference भी find करें, तो इसका सब करती है, चिके, बजाए इसके, कि पहले मैं find 30 नहीं से employed को, कितनी होंते 13 वार करती है, फिर मैं find 30 वार करती है, 8 वार करती है, then difference find करती है, तो difference find करने है, तो आपको इस smart approach से, इस time TDI को solve, चलिए, next question देखें, next question है, girls from Delhi, इसका approximately what percent more and less than the girls from Delhi, इसका approximately what percent more and less than the girls from Delhi, देखें है, हमें सबसे पहले डेली में जो girls है, डेली सीपी से, वो find करती है, जो कितना है, आपके पस total student is 18 है, डेली इसका percent, इस number of student का 21 percent, जिसमें से हमें boys to girls का ratio किया है, 4 ratio 3, and girls का ratio is 3 by 7, ठीके, इसे simplify करने है, 18 into 9 is 162, और on में 100, इसका 1.60, तो डेली में जो girls है, डेली से जो girls के लाउं करती है, कितनी है, 1.62 लाग, ठीके, similar हमें find करने है, इनाटकोर की, then comparison, what percent more, अगर what percent होता है, अगर what percent होता है, तो हम गरेखें करती है, तो देखें, 18 lakh total student है, जिसमें से नाटकोर में कितने हैं, तो 12 percent, and similar हमें girls find करने है, तो नाटकोर में boys to girls का ratio is 7, ratio 5, and girls is 5, and total is 4, ठीके, इसे simplify करेंगे, तो आपर बस कितना आएगा, 0.90, ठीके, 18 into 5 is 90, 0.90, अब हमारे पल्स ये move है, ये list से पहले तो ये देखना है, तो पहले कि जो girls है, वो more, what percent more, तो हमें ये more बताना है, कितने percent, ठीके, तो 1.62 minus 0.90, upon ले क्या एक 0.90 into 5, ठीके, इसे subtract करेंगे, तो ये value हाजाएगी 0.70, upon ले 0.90, ठीके, पॉइंट से point remove, 12 से से simplify करेंगे, तो 18 से simplify करेंगे, तो 18 से 4 ताइम और 18 से 5 ताइम, 4 by 5 तो 4 by 5 तो 4 by 5 तो 80 तो कितने percent more है, 80 percent, ठीके, कितने percent more है, 80 percent, जो हमारा option number 3. Next question is find the average number of girls from all 6 cities together. तो यहाँ पर हमें smart approach किसे, हमें 18 लेको 18 ही लेकी consider करके चल्दा है, तो सब से 5 ताइम बाद करतें value ही है. 18 का, अभी देखिए हमने डेली में girls find care already और मार्कोष से, तो कम यह तो directly में से, ठीके, इसे बार-बार calculate करने की जरत नहीं, हमने अभी डेली से क्या है girls find कीती ना, तो डेली में कितने ही 1.6 तो, और नाकोल ही आपके पास, इसे नाकोल में आपके पास 0.90, ठीके, rest of the cities, हम find the letters, next is, ठीके, तो टोटल कितने student है, 18,18 लेक में से, आपके पस लग्ना हुए 24%, आपके पस लग्ना हुए 24%, आपके गर्स, वायस तो गर्स का रशयो इस 7, रशयो 5, और गर्स इस 5,5, 12, ठीके, इसे simplify करेंगे, इसे 2 time feeding into 10, 180, 181.5, next is ए पत्ना, ठीके, तो टोटल student is 18 लेक, जिसमसे पत्ना में 0.15%, ठीके, and पत्ना में बाइस पगोष का रशयो is 11, रशयो 4, तोटल इस 4 लेकर, ठीके 15 से 15 तंसे 18 से से simplify, 18 into 4 is 72.7, next is call button total student is 18 like business call button made 18% total ka or ratio boys to girls ka 11 ratio 7 girls ka ratio is 7 by 18 say 18 10 says 18 into 7 is 126 to 1.26 and let me ask how about your spouse मुपाल city में total 18 का कितमे % 10 को अब जिसमें boys to girls का ratio is 7 ratio 13 girls का ratio is 7 by 3 by 10 ठीक है हाँ friends से ही 10 cancel out 18 into 3 is 54.5 अब इन सब का sum कर लेंगे तो हमारे पास total आजाएगा और average find दिने के लिए divided आजएगा तो इन सब का sum कर लेंगे आपके पास 1 1 1 3 तो यह होगे आपके पास बेस्टों की value आप add कर लिए 0.90 something ठीक है तो यह आपके पास total value आजएगा 6.8 ठीक है 6.849 यह हमारे पास all city से total girls आजएगा तो हमें क्या find करना है average आपरेज क्या होगा तिन सीटी का data 6 तो divided by 6 divided by 6 यह आपके पास value आएगी 1.1 1.14 in 2 में 1 leq करेंगी ठीक है तो आपके पास value आजएगी इन options में से आपके सामने हैं किसे ठीक है 1,14,000 जो हमारा option number 3 जो हमारा option number 3 जो हमारा option number 3 जो नेक्स दीखिए नेक्स दीखिए नेक्स दीखिए तोटल number of voice from Latino is approximately what was sent out the total number of unimplied from city from 10 देखिए ठीक हमें यह आपर सबसे बहले क्या है अगर हम दीखिए जब compatible दिया होता डिरेक्टी what was it from directly data लगनाओ से जो boys है कि पहले अगर हम कहें total student कितने है 18 जिसमें से लगनाओ का जो percentage है जो number of student जो है कितने है 20 तो लगनाओ में boys to girls का ratio कितना दिया है 7 ratio 5 and boys is 7 5 यह what percentage है किसका जो डेली से unemployed student है तो unemployed student डेली से पहले डेली का total student कितना है 20% total ठीके and then employed to unemployed का ratio कितना है 13 ratio के इसमें से unemployed is 85 what percent to cancel? ठीके 18 से 18 cancel हो जाए न ठीके 100 से 100 cancel है 21 से 21 cancel एंसर यह से 4, 7 x 4, 7 x 2 x 7 is 14, 15 upon 8 x 2, चीके, तो यह वेल्यू कितनी आ जाएंगे, आप 4 से मिनिमाइस का तीचे, 2 से पहले 2 से तो यह 7 बार को, आप 4 से इसको मैं मुल्चिप्लाइब करेंगे, तो आपने वसी कितना एकट पनेगे, तो 5 x 7 is 17, चीके, तो आंसर इस 175%, यह जो ह हमारा option number first, ठीके, next and last option हमारा STI का, find the ratio of girls from Kolkata, ठीके, girls हमारे पास का, कौन से CTT की Kolkata ही, ठीके, girls find करने हमें उसमें ratio, and second हमें क्या है, पटना CTC empliards, ठीके, तो total employees is 18, जिसमें से Kolkata की, हमारे पास percentage students का कितना है, तो की देनी का है, जिसमें से हमें girls find करने हैं, तो boys to girls का ratio is 11, ratio 7, and girls is 7 by, similar, पटना CT से हमें employed students, तो total is 18, राइक, और पटना CT का हमारे पास कितना है, तो कितना 15 पॉसिब, कितना student है, total यह पॉसिए, जिसमें से employed to unemployed student का ratio is 7, ratio 2, तो employed is 7, and total is 7, अब इसे simplify करनेंगे, ratio find करना है, तो directly हम ratio में value राइक राइक का सब्के, 18 से 18 cancel, 100 से 100 cancel, ठीके 18, यह 18, 18 से अगे यहां पे cancel out हो कर, ठीके 7, 3, 7 cancel out, तो यह आपके पास 9 ratio 15, और minimized form is 3 ratio 5, तो अगर हमारे पास इस type के लिया है, जिसमें हमें numbers की form में data convert करना ही होगा, तो कि smart approach से हमें calculate करना ratio और call send इस हो, तो इस DI में हमें हमें इस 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 के सेशन में हमें हमें इस इस के सेशन में हमें एक DI ही discuss करेंगे, ठीके, जिसमें हम pie chart और even graph to dc, SCDI discuss करेंगे, जिसमें data हमारा ही होगा है, ठीके, चलिए, thank you so much, बिलते हैं next.